जैसा कि आप सभी जानते हैं, TCI ग्रूप ने राष्ट्र की प्रगती के साथ कदम से कदम मिलाते हुए, वर्ष 2008 में गोल्डन जुबली मनाया था. इन गौरवशाली 50 वर्षों में, TCI ने हमेशा कुछ नई उपलब्धियों को हासिल किया है. आईए एक नजर डालते हैं TCI ग्रूप की सफलता की यात्रा पर. 1958 में शुरू हुई TCI ग्रूप का लक्ष था एक दिन नंबर वन लॉजिस्टिक्स कम्पनी बनना. TCI ग्रूप की शुरुआत हुई एक आदमी, एक ट्रक और महज एक आफिस के साथ. लेकिन आज TCI एक लीडिंग इंटेग्रेटेड लॉजिस्टिक्स और सप्लाई चेन सलूशन सर्विसेज प्रवाइडर बन गया है. ये TCI ग्रूप के इतने सालों की मेहनत का नतीज़ा है कि आज TCI के पास 1200 फुली कंप्यूटराइज ओफिसेज, 6500 स्ट्रॉंग वर्क फोर्स, 7000 ओपरेटिंग ट्रक्स, 6 कार्गो शिप्स तथा 7.8 मिलियन स्क्वेर फीट वेर हाउस हैं. अर्थ विवस्थान उपात के अनुसार, TCI भारत की 2.5 प्रतिशत GDP का हिस्सा ट्रांसपोर्ट करता है. भारत के अलावा, TCI के आफिस अन्य आठ दूसरे देशों में भी स्थित हैं और TCI 170 देशों को अपनी सर्विसेज प्रदान कर रहा है. अपनी बेहतरीन प्रोड़क्स और सर्विसेज की बदालत, आज TCI ग्रुप का उदेश्य न केवल अपने राश्ट्रिय और अंतर राश्ट्रिय ग्राहकों को संतुष्ट करना, बलकि वेंडर्स, एम्पलॉईज और शेर होल्डर्स को भी संतुष्ट करना है. ये मकाम हास सफलता को हासिल करने में बहुत बड़ा योगदान देती है. ठीक उसी प्रकार, TCI के मूल आधार उसकी सफलता का कारण है. TCI ने हमेशा से ही अपने काम में कुछ खास नीतियों और सिद्धान्तों को अपनाया है. और इसके महत्व को ध्यान में रखते हुए, कंपनी ने एक नई पद्दती का निर्मान किया है, जिसका नाम है CORE, आईए, इस कोर को ध्यान से समझें. C, कस्टमर फोकस, यानी ग्राहक के इंद्र, ग्राहक के लिए ग्राहक के साथ. संबंध, ऐसे पारस्परिक लाबदायक संबंध बनाना, जो ग्राहकों के लिए मूल्यवान हो विश्वास, अपनी सेवाओं से ग्राहक को निरंतर हर्शित करके विश्वास की मजबूत नीव तयार करना. पारदर्शिता, एक ऐसी स्पष्ट सूचना नीटी को अपनाना, जो सभी हित धारकों के हितों को सुनिश्चित कर सके. O. Ownership यानी स्वामित्व ग्राहकों के प्रती अनुक्रियात मक्ता को अपनी मूल योग्यता बनाना, एवं व्यापार के समस्त पहलियों को पंक्तिबद कर सर्वोत्तम परिणाम देना, अनुकूलन शीलता, लचीला होना एवं ततपर्ता के साथ ग्राहकों तक पहुँचना. प्रगती शील निरंतर नई खोज करना, एवं अपनी सेवाओं में विस्तार द्वारा, लॉजिस्टिक्स उद्योग में सबसे आगे रहना. E. Empathy यानी समान उभूती अपने दैनिक कारियों में भावनात्मक ज्यान को समाहित करना, एवं प्रतेक के प्रती आदर के द्वारा कार्य सुलभ वातावरन पैदा करना. परिवार संस्कृति भारती यप परिवारिक मुल्यों को व्यवहार मे लाना, सम्मान, प्रतेक के व्यक्तित्व का सम्मान करना, पर्यावरन चेतना, पर्यावरन के प्रती जागरूक रहना, एवं उत्तम प्रथाओं को समोहित करना. सामाजिक दाइत्व सभी के जीवन को बेहतर बनाने है तू समाज कल्यान के कारिक्रमों को अपनाना TCI Group इन मूल आधारों में विश्वास रखता है और उम्मीद करता है कि TCI Group के सभी एंपलोईज इन मूल आधारों को समझ कर और अपनी दिन्चर्या में सम्मिलित कर उपयोग करें ताकि TCI Group अपने हर लक्ष को एक जुठ होकर हासिल करें और निरंतर आगे की ओर पढ़ता रहें